Hello students, welcome once again in Sunder Sir's classes. एक है बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है जिसमें अक्सर हमें प्रॉब्लम्स रहती है, समझने के अंदर बहुत ज़्यादा जो है कठिनाइयाँ हमें आती है, और वो टॉपिक है हमारा conditional sentences का। conditional sentences एक ऐसे जो इस टाइप के सेंटेंसेस होते हैं जिनको समझने के लिए, इनकी जिनकी एक स्ट्रक्चर जो समझने के लिए जो है अक्सर जो है हमें गलतफहमी हो जाती है और बहुत सारी मिस्टेक्स हमारी हो जाती है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा conditional sentences की स्ट्रक्चर और जो ख़ास तौर से तीन स्ट्रक्चर्स होती है। इसका पहला पार्ट है हमारा, ये पार्ट पहला है ये। तो पहले पार्ट के अंदर जो है आज मैं आपको प्रेजेंट की जो conditional जो सेंटेंस होते हैं प्रेजेंट के, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो चलिए हमारा लेसन अब लेते हैं। तो स्टूडेंट सबसे पहली बात तो ये होती है हमारी कि जो चीज़ हमें देखनी होती है वो ये कि conditional सेंटेंस होते क्या हैं। सबसे पहले हमें ये तो conditional सेंटेंस क्या होते हैं, इसके लिए सिंपली आप ये कह सकते हो one action depends on another to be done. Simply भाषा में अगर हम कहें तो जब एक काम होने के लिए किसी दूसरे काम पे डिपेंड होता है तो इस प्रकार की जो स्थिति होती है वो हमारी conditional sentences की स्थिति होती है। यानी कि ये भी कह सकते हैं कि फ्यूचर में दो, एक के बाद एक दो काम अगर होते हैं और एक काम डिपेंड करता है दूसरे काम पे, तो इस प्रकार की जो स्थिति होती है वो स्थिति हमारी कहलाती है conditional sentences की। अब अगर हम बात करें conditional में तो इसमें क्या, जैसे एग्जांपल पे जो पे देखें, जैसे you will succeed, एक तो ये पार्ट है हमारा भाई तुम सफल होंगे। कब होंगे भाई, यानी एक काम है सफल होना, दूसरा काम है if you work hard, अगर मेहनत करना। तो इसमें देखिए दो काम है, मेहनत करना और सफल होना। तो दोनों काम में एक दूसरे पे डिपेंड, एक दूसरे पे डिपेंड, यानी एक काम दूसरे काम के ऊपर निर्भर करता है कि अगर वो हुआ तो वो होगा। इसी को conditional बोलते हैं, इसी को हम शर्त बोलते हैं। यही हमारे conditional सेंटेंस होते हैं जिनको समझने के लिए। अब मेन इसमें क्या होता है कि इसमें दो पार्ट्स होते हैं। conditional क्लॉज जो सेंटेंस होते हैं हमारे, सॉरी जो conditional sentences होते हैं, इनमें मुख्यतः वाक्य में दो भाग होते हैं। एक आप हमारा था मेन क्लॉज होती है और दूसरा जो होती है हमारी if clause होती है, या फिर conditional क्लॉज भी बोल देते हैं। इफ सिर्फ एक यादाश्त के रूप में इसको हम conditional क्लॉज भी बोल सकते हैं, क्योंकि जरूरी नहीं है कि हर क्लॉज में आपको if he मिले, इसमें आपको अनलेस मिल सकता है, इसमें प्रोवाइडेड मिल सकता है, इसमें जो है अनलेस, अनटिल, तो ये भी जो है आपको मिल सकते हैं। इसमें व्हेन भी मिल सकता है, एज सुन एज भी मिल सकता है, नो सुनर देन, तो ये भी जो है, तो इसको आप conditional क्लॉज बोल सकते हैं। दो क्लॉज हमारे पास होती है इसमें।
अब इसका क्या है मेजर कि देर आर मेनली कंडीशंस हमारे पास कितनी होती हैं, इसमें ध्यान रखिए कि हमारे पास मुख्यतः तीन कंडीशंस होती हैं हमारे पास सेंटेंसेस की। तीन कंडीशन जो जो हमारे पास कंडीशंस होती हैं उसमें पहले क्या होती है कि यदि इफ क्लॉज प्रेजेंट टेंस में हो, जिसको हम स्थिति, इसको हम कंडीशन फर्स्ट बोलते हैं। दूसरी होती है जब इफ क्लॉज पास्ट टेंस में होती है, इसको हम कंडीशन सेकंड बोलते हैं। और तीसरी होती है हमारी कि जब इफ क्लॉज हमारी पास्ट परफेक्ट टेंस में होती है तो इसको हम बोलते हैं कंडीशन थ्री। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा जो करेंगे वो इसकी करेंगे भाई प्रेजेंट टेंस की, यानी कि कंडीशन फर्स्ट के बारे में केवल आज हम पढ़ेंगे इस वीडियो में। इसलिए आपने सिर्फ आपने आज जो फोकस करेंगे हम वो देखेंगे हम कंडीशन फर्स्ट कि कंडीशन फर्स्ट क्या होती है, किस प्रकार की स्ट्रक्चर होती है और किस प्रकार की परिस्थितियों में हमने इसको हमने स्ट्रक्चर क्या होती है, कैसे हमने ये सेंटेंस हमने बनाने हैं। तो स्टूडेंट्स सबसे पहले देखिए देखिए इन कंडीशन फर्स्ट जो हमारी फर्स्ट कंडीशन होती है इसमें स्ट्रक्चर क्या होती है, सेंटेंस की स्ट्रक्चर क्या होती है। इसमें हमारे पास इफ होती है, यानी इफ भी हो सकता है और इसके अलावा कोई भी कंडीशन जो है ना हमारे पास इफ हो सकता है, प्रोवाइडेड भी हो सकता है, मैंने आपको बताया सुन एज भी हो सकता है, व्हेन भी हो सकता है। तो ये जो अनलेस, अनटिल वगैरह ये भी हो सकते हैं कोई भी। तो इसमें ये होता है हमारे पास। उसके बाद जो होता है ये जो क्लॉज होती है हमारी, इस क्लॉज के अंदर सिंपल प्रेजेंट टेंस का यूज किया जाता है, यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट का यूज किया जाता है। और उसके बाद जो नेक्स्ट जो हमारी जो होती है मेन क्लॉज होती है उसके अंदर हमने यूज करना होता है सिंपल फ्यूचर का। तो ये स्ट्रक्चर को आपने ध्यान रखना है स्टूडेंट्स, इस बात को आपने अच्छे तरीके से ध्यान में रखना है कि जो भी हमारे पास इफ होता है उसके बाद सिंपल प्रेजेंट और उसके बाद जो मेन क्लॉज होती है उसमें हमने सिंपल फ्यूचर का आप यूज करना होता है। एग्जाम्पल आप जैसे इसमें एक और देखिए आगे, एक चीज़ और याद रखना आपने कि no use of will, shall, would in if clause. ये ध्यान रखना है आपने कि जो हमारी conditional क्लॉज होती है जिसमें इफ होता है, अनलेस या वेदर जो भी हमारे पास होता है, जो conditional क्लॉज होती है, इफ क्लॉज होती है जिसको हम बोलते हैं, उसमें हमने इफ के साथ जो है ना ये हमने विल, शैल या वुड का प्रयोग नहीं करना है। इस बात का आपने विशेष तौर पे ध्यान रखना है। अब जैसे एग्जाम्पल देखिए आप नीचे देखिए, इफ आई कम डेली, अब ये हमारे इफ क्लॉज है, if I come daily I will meet you. अब इसमें देखिए ये हमारी है conditional क्लॉज, इफ क्लॉज है। तो इफ क्लॉज में क्या है, इफ आई क्लॉज यानी कि इसमें सिंपल प्रेजेंट टेंस है, प्रेजेंट इंडेफिनिट है। और दूसरी हमारी क्लॉज है वो इसमें क्या है, विल प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, यानी ये क्या है, सिंपल फ्यूचर है। तो ये हमारे पास दूसरा एग्जांपल देखिए, unless he takes care of his health, ये हमारी इफ क्लॉज है।
यानी conditional क्लॉज है। अब इसमें देखिए आप टेक्स केयर यानी आप प्रेजेंट इंडेफिनिट यानी सिंपल प्रेजेंट है, और दूसरी मेन क्लॉज क्या है, ही वोंट रिकवर, कि वो ठीक नहीं हो सकता, ये हमारी मेन क्लॉज है। और मेन क्लॉज हमारी क्या हो गया, विल नॉट, तो यहाँ हमारी फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस है। तो इस चीज का आपने ध्यान रखना है कि जो आपकी जो फर्स्ट कंडीशन होती है कि जब हमारी क्लॉज प्रेजेंट टेंस में होती है तो उसमें हमने इफ क्लॉज के साथ हमने प्रेजेंट इंडेफिनिट और मेन क्लॉज के अंदर हमने विल प्लस यानी कि फ्यूचर इंडेफिनिट का हमने प्रयोग करना है। इस बात का आपने श्योर करना है। अब इसमें एक चीज और नोट कर लेना, never use no with unless और अनटिल। तो ये चीज का आपने को आपको लगभग पता है कि अनलेस और अनटिल खुद अपने आप में नेगेटिव होते हैं, तो इसलिए स्टूडेंट्स इस चीज का ध्यान रखना कि अनलेस और अनटिल के यूज करने के बाद आपने इस क्लॉज में नॉट का प्रयोग नहीं करना, यानी जिस क्लॉज में आप अनलेस या अनटिल का यूज करते हैं वहां नॉट का प्रयोग नहीं करना है, क्योंकि अनलेस और अनटिल अपने आप में ही नेगेटिव होते हैं। तो लीजिए स्टूडेंट, अब देखिए आगे कि कुछ हमारे पास ऐसी कंडीशंस हैं कि जो, अ, जो कंडीशन क्लॉज होती है हमारी, उसमें हमने इफ के अलावा जो हम यूज करते हैं तो उसके बाद जो मेन क्लॉज होती है उसमें हम, अ, विल के बजाय जो है दूसरे मॉडल ऑक्सिलरीज का भी हम प्रयोग कर सकते हैं, वो कंडीशंस के अनुसार, यानी किन कंडीशंस में हमने किस मॉडल ऑक्सिलरीज का यूज हम करेंगे वो इसमें मैं आपको बताऊंगा, इसलिए आप ध्यान से देखिए। पहली कंडीशन क्या है, यदि सेंटेंस हमारा प्रेजेंट का है, यानी जो वाक्य जो है प्रेजेंट का है, तो मेन क्लॉज किसमें होगी, प्रेजेंट टेंस में ही होगी। ये हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं, उसी का एग्जाम्पल आप देख सकते हो। जैसे इफ इट रेन्स, यानी ये प्रेजेंट टेंस है, तो the school remains, the schools remain close, यानी कि पूरा जो क्लॉज हमारी ये प्रेजेंट टेंस में है, तो ये हमारे पास मेन क्लॉज भी जो है किसमें, प्रेजेंट टेंस में ही रहेगी। दूसरी कंडीशन इसमें देखिए, दूसरा क्या कहता है ये, यदि सेंटेंस में पॉसिबिलिटी हो, यानी पॉसिबिलिटी का सेंटेंस हो, यानी कोई ऐसा सेंटेंस इसमें पॉसिबिलिटी यानी संभावना का जिक्र किया जा रहा है, तो वहां आप विल के बजाय मे माइट का प्रयोग करेंगे। ध्यान रखिए इसमें कि संभावना अगर है किसी सेंटेंस में, वहां मे माइट का प्रयोग आप करेंगे विल की बजाय। एग्जाम्पल देखिए, जैसे if the fog does not clear, if the fog does not clear the flight may get late. देखिए मेन कंडीशन से हम नहीं भटके हैं, यानी हमारी इफ क्लॉज वही प्रेजेंट टेंस में है और यहाँ पर भी हमारी जो है मतलब प्रेजेंट ही है, यही कह रहा है इसमें प्रेजेंट में है। तो यहाँ हमने इस चीज़ का ध्यान रखना है, अगर सेंटेंस में हमारे पास संभावना का जिक्र है तो हम मेन क्लॉज के अंदर जो है विल की बजाय जो है हम मे माइट का प्रयोग भी कर सकते हैं या करेंगे, ये कह सकते हैं।
अगली कंडीशन देखिए, अगली कंडीशन क्या कहता है, यदि सेंटेंस में परमिशन का जिक्र हो, यानी परमिशन ली दी जा रही हो, तो फिर हमने क्या करना है, वहां पर विल की जगह पर हमने मे या कैन का प्रयोग करेंगे अगर इस प्रकार की परिस्थिति पैदा होती है तो। एग्जाम्पल देखिए, if you finish your work, if you finish your work you can go. तो यहां हमने विल की बजाय कैन का प्रयोग किया है। तो इस चीज का भी आपने ध्यान रखना है कि अगर बात परमिशन की आ रही है तो वहां आप मे या कैन का प्रयोग करेंगे, विल का नहीं। नेक्स्ट कंडीशन क्या कहता है, नेक्स्ट कंडीशन हमारी है कि यदि सेंटेंस में एडवाइस सजेशन है, एडवाइस है या सजेशन है, तो आपने शुड या मस्ट का प्रयोग करेंगे विल के स्थान पे। इसको भी आपने थोड़ा ध्यान से देख लेना है। एग्जाम्पल देखिए इसका क्या कहता है, if you won't get pass, if you won't get pass you should work hard. तो ये हमारी कंडीशन जो है ना, ये भी हमारी कंडीशन क्या कहती है, कंडीशन फर्स्ट के अंतर्गत आता है कि ये हमारे पास वही प्रेजेंट टेंस है और ये भी हमारा जो है ना विल की बजाय यहाँ पर हमने शुड का प्रयोग क्यों किया, क्योंकि इसमें एक सुझाव दिया गया है भी अगर आपने पास होना है तो आपको मेहनत करनी चाहिए। तो यहाँ एडवाइस या सजेशन है, तो एडवाइस या सजेशन है तो वहाँ विल के बजाय हम शुड का या मस्ट का प्रयोग करेंगे। Just like if you, if you don't know him, if you don't know him, you must not go there. तो वहां मस्ट का प्रयोग कर सकते हैं, मीन्स एडवाइस या सलाह के लिए। अगली कंडीशन क्या कहता है, अगली कंडीशन ये कहता है ये यदि सेंटेंस आपका इसमें पोलाइट रिक्वेस्ट किया गया हो, एटिकेट्स हो, शिष्टाचार हो, यानी शिष्टाचार का जिक्र, एटिकेट्स का जिक्र है, या रिक्वेस्ट किया गया है, पोलाइटनेस का प्रयोग किया गया है, तो आप वहां पर जो है विल की बजाय वुड या कुड का प्रयोग भी करेंगे। यानी कि वहां पर आप पोलाइटनेस या एटिकेट्स के लिए या शिष्टाचार के लिए आप वुड या कुड का प्रयोग वहां पर करेंगे विल के स्थान पर। एग्जाम्पल देख सकते हैं, जैसे if you meet him would you tell him to call me. तो यहां पर वुड आ गया हमारे पास, would you tell him to call me. अगर आप उससे मिलते हैं तो क्या आप उसे कहता है कि मुझे कॉल करने के लिए कहेंगे, तो क्या है ये एक निवेदन है, रिक्वेस्ट है या इस प्रकार से। तो अगर सेंटेंस में अगर पोलाइटनेस है या एटिकेट्स है, शिष्टाचार का कोई जिक्र है, तो वहां आपने विल के बजाय वुड या कुड का प्रयोग वहां करेंगे। अब सेंटेंस में लास्ट में आप स्टूडेंट एक देखिए, इसमें एक नोट दिया गया है, वो नोट क्या है। अब इसमें एक चीज और भी ध्यान रखनी है कि आप you can use present continuous and present perfect with clause.
with if clause. यानी इसमें इसका मतलब ये है कि हमने बात ये की थी इसमें प्रेजेंट, सिंपल प्रेजेंट या फिर प्रेजेंट टेंस आता है। तो यहाँ आपने एक चीज आप नोट कर सकते हैं कि आप सेंटेंस की सेंस के अनुसार जो ये हमारे पास यहाँ जो ये प्रेजेंट है, इंडेफिनिट है जो दिया गया है, आप इसके स्थान पर प्रेजेंट इंडेफिनिट के स्थान पर आप प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस या फिर प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का भी यूज किया जा सकता है, वो भी रॉन्ग आपका नहीं होगा। ये चीज भी आपने ध्यान रखनी है। जैसे हम कह सकते हैं if you, if you are going Delhi, if you are going Delhi you will meet there to my friend. यानी हम किस प्रकार से आप कर सकते हैं, किसी प्रकार के सेंटेंसेस हम इसमें भी हम बना सकते हैं। मीन्स कि आप प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस और प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का प्रयोग भी आप कर सकते हैं इस प्रकार की परिस्थितियों में, क्योंकि टेंस हमारा प्रेजेंट है। मेन चीज हमारी है कि जो कंडीशन हमारी, जो फर्स्ट तीन जो कंडीशन होती है हमारी, उसमें पहली कंडीशन के अनुसार जो फर्स्ट कंडीशन होती है उसमें आपने इफ क्लॉज के साथ आप प्रेजेंट इंडेफिनिट के अलावा प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस और प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का प्रयोग भी आप कर सकते हैं according to sense of the sentence. तो स्टूडेंट्स ये था आज का हमारा लेसन, और इस लेसन में आज मैंने आपको conditional sentences के पार्ट वन के अंतर्गत आपको मैंने बताया है कि कंडीशन फर्स्ट जो है वो क्या होती है। जो फर्स्ट तीन हमारी कंडीशंस होती हैं जब प्रेजेंट टेंस में या फिर पास्ट में या पास्ट परफेक्ट होता है, उसके अंतर्गत आज हमने सिर्फ चर्चा की है प्रेजेंट कंटिन्यूस यानी प्रेजेंट टेंस की, यानी कंडीशन फर्स्ट जिसको हम बोलते हैं, केवल उसके बारे में। तो students that's all from now, have a nice day, thank you.